Akhil Akkineni की स्पाई थ्रिलर फ़िल्म एजेंट का ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज को लेकर कंफर्म हो चुका है। हालाँकि ये फ़िल्म थिएटर्स में कुछ खास नहीं कर सकी, लेकिन अब फ़िल्म के मेकर्स को उम्मीद है कि ओटीटी से फ़िल्म को कुछ फ़ायदा मिल सकेगा। फ़िल्म को करीब 80 करोड़ रुपए के भारी बजट के साथ तैयार किया गया था, लेकिन ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर फ्लॉप बनकर रह गई। ये स्पाई थ्रिलर फ़िल्म महज 10 करोड़ रुपए के आसपास का ही रेवेन्यू बटोर सकी और बॉक्स ऑफ़िस पर फ्लॉप साबित हुई। हालाँकि फ़िल्म के रिलीज़ को कई महीनों बाद ओटीटी रिलीज़ कंफर्म होने के साथ ही अब कुछ उम्मीद भी जागी है। वहीं इस फ़िल्म को लेकर ओटीटी व्यूवर्स में काफ़ी चर्चा भी है। Film the agent Sony live पर 29 सितंबर को स्ट्रीम होगी। दरअसल इससे पहले भी कई बार इस फ़िल्म का ओटीटी रिलीज़ पोस्टपोन किया गया था, जिसे लेकर खबरें ये भी है कि फ़िल्म के ओटीटी रिलीज़ के पोस्टपोन होने की वजह मेकर्स का रिलीज़ से पहले एडिटिंग में व्यस्त होना है। इस स्पाई थ्रिलर फ़िल्म की बात करें तो इस फ़िल्म में ममूटी, डिनो मारिया और साक्षी वैद्य जैसे सितारे दिखाई दिए हैं। फ़िल्म का काफ़ी हिस्सा विदेशी लोकेशन पर शूट किया गया है। साथ ही हैदराबाद, विशाखापट्टनम और मनाली में भी फ़िल्म की शूटिंग हुई है। हालाँकि रिलीज़ के वक्त इस पर भारी भरकम बजट वाली फ़िल्म को लेकर काफ़ी चर्चा हुई थी, लेकिन फ़िल्म ने तो बॉक्स ऑफ़िस पर अपनी लागत तक वसूल नहीं पाई और इन सबको देखते हुए एक बार फिर से मेकर्स ने ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज़ करने का फैसला किया है। खैर, इस खबर को सुनने के बाद आपका क्या रिएक्शन है मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वेल, बॉलीवुड से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट एंड गॉसिप के लिए don't forget to like, subscribe and share ViralBollywood.